StudyIQ Bank and SSC शुरुआत से सफलता तक।
Hello students, welcome to StudyIQ Bank and SSC channel में आपका स्वागत है। मेरा नाम है करण सरदाना एंड स्टूडेंट्स, मैंने R.S. AGGARWAL जो बुक है क्वांट की, बहुत फेमस बुक होती है हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, सो, उसका मैंने वीडियो सॉल्यूशंस आपको देना शुरू किया है। सो, आपको इस चैनल पे एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जहां पे जाके आप पीछे वाली वीडियोस देख सकते हैं। सो, मैंने एक H C F L C M topic पूरा आपको करवाया है और अभी हमने एवरेज टॉपिक जो है वो शुरू किया हुआ है। सो, आज एवरेज का पार्ट फाइव है, इससे पहले चार वीडियोस उसके भी आ चुके हैं, तो स्टूडेंट्स आप उसे जाके ज़रूर देख लीजिएगा। आज हम इसमें क्या सीखने वाले हैं स्टूडेंट्स, मैं आपको टाइप वाइज करा रहा हूँ, नॉट के फर्स्ट से लेके सारे क्वेश्चंस हंड्रेड सारे सीक्वेंस में नहीं करा रहा हूँ, मैं आपको टाइप वाइज करा रहा हूँ उसी बुक के क्वेश्चंस। तो आज जो हम कर रहे हैं बॉलर और बैट्समैन वाले जो क्वेश्चन है वो करने वाले। तो सबसे पहले एक चीज समझते हैं, जो क्रिकेट में बैट्समैन होता है उसका काम क्या होता है? उसका काम होता है रन बनाना, राइट। तो उसकी एवरेज कैसे निकालेंगे? उसकी एवरेज कैसे निकालेंगे? एवरेज क्या होता है? उसने कितने रन्स लिए और उसने कितने मैचेस या इनिंग्स खेली। उसका काम है रन बनाना, तो उसकी एवरेज कैसे देखी जाती है? रन कितने बनाए in every match, in total match. अगर कोई हर मैच में रन ज़्यादा बनाता जाएगा तो उसकी एवरेज बढ़ती जाएगी, और अगर कोई आगे हर मैच में रन कम बनाता जाएगा जितने वो पहले बना रहा था, तो उससे वो एवरेज डाउन हो जाएगा। तो ये होता है बैट्समैन का केस। इसमें वो जितने ज़्यादा रन बनाएगा उससे उसका एवरेज बढ़ेगा, अगर वो रन कम बनाएगा तो एवरेज डाउन हो जाएगा, वो अच्छा बैट्समैन नहीं कहलाएगा। अब बॉलर का क्या होता है? बॉलर का जो काम होता है उसका काम है विकेट लेना। इसका काम होता है रन बनाना, उसका काम होता है रन देना, है ना। लेकिन उसका टारगेट क्या है? उसे विकेट लेनी है, राइट। तो यहाँ पे इसके एवरेज में एक चेंज क्या होता है कि यहाँ पे एवरेज में देखा जाता है कि इसके कितने रन पड़े, कितने रन इसने दिए फॉर विकेट्स। उसका काम तो विकेट लेना है ना, इसका काम है हर मैच में रन बनाना। तो हर मैच में कितने रन बनाए, इसका सिर्फ ये फंडा है। उसका देखा जाता है कि रन्स कितने दिए पर विकेट।
टोटल कितनी विकेट्स हैं उसने ली और टोटल कितने रन्स दिए, उससे उसका एवरेज निकलता है। तो ध्यान रखिएगा दोनों में फर्क है। यहाँ total runs upon total matches देखा जाता है एवरेज बैट्समैन में, और बॉलर में देखा जाता है total runs upon total wickets. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, राइट। चलिए क्वेश्चंस करते हैं इस पे डायरेक्टली। पहला क्वेश्चन क्या है? A batsman makes a score of 84 runs in the 21st inning and thus increases his average by 2 runs. 21वीं इनिंग उसने खेली और उसमें 84 रन उसने बनाए। पहले कितने बनाए पता नहीं। 21वीं जो खेली है उसके अंदर 21st जो खेली है उसमें 84 रन्स बनाए हैं और उससे एवरेज 2 बढ़ा है। आपको बताना है find his average after 21st inning. तो कैसे करेंगे आइए देखते हैं। पहले 20 इनिंग्स खेल चुका है, मान लेते हैं तब तक जो इसका एवरेज था वो एवरेज था एवरेज रन रेट एक्स। अब इसने एक मैच और खेला, ट्वेंटी फर्स्ट हो गए हैं टोटल 21, और अब इसका जो एवरेज है पहले से टू बढ़ गया है, तो अब नया एवरेज कितना है एक्स प्लस टू। क्लियर है ये? पहले इनका एवरेज ये था, अब एक मैच खेलते ही एवरेज दो बढ़ गया है। तो पहले के कितने रन्स थे अगर मैं इसका टोटल निकालूं? एवरेज क्या होता है? Total runs upon number of innings, यही बताया था बैट्समैन के केस में। एवरेज क्या होता है? Total run upon total inning. अब आपको एवरेज भी पता है, इनिंग भी पता है, अगर आप इसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो टोटल रन्स आ जाएगा। करिए इसे multiply, you will get twenty x. ऐसे ही इन्हें भी मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ के टोटल रन आ जाएंगे twenty one into x plus two हो गया। अब हम इसे माइनस कर देंगे, क्यों? क्योंकि ये 20 मैच के रन है और ये 21 मैच के रन है, तो एक मैच जो 21वां था उसके रन आपको दिए हुए हैं, वो वैल्यू इनके डिफरेंस के बराबर होगी। तो लेते हैं इनका डिफरेंस, 21 x plus two minus twenty x, ये एक मैच का डिफरेंस है और उस एक मैच में कितने रन बनाए हैं 84। क्या ये समझ में आया? ये 20 मैच के रन है, ये 21 मैच के रन है, माइनस कर दोगे तो जस्ट 21 में ट्वेंटी फर्स्ट मैच में जो रन बनाए होंगे वो आपको पता चल जाएगा। इसे सॉल्व कर लीजिए, तो 21x में से 20x माइनस हुआ तो x आ गया, प्लस ये कितना है 42, 42 उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस, सो x का वैल्यू आ गया है 42। इसमें से ये माइनस करिए 42। मेरा आंसर क्या 42 है? नहीं, एक्स फोर्टी टू आया है, मतलब ये पुराना एवरेज है। आपसे पता है क्या पूछा है? Find his average after twenty first inning. तो ये नया एवरेज पूछा है जो कि दो बढ़ गया था, तो 42 में 2 ऐड करेंगे, new average will be 44। 21वें inning के बाद जो एवरेज है वो आपको बताना है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। कुछ भी नहीं किया, इधर मल्टीप्लाई किया 20 मैच के रन आ गए, इधर मल्टीप्लाई किया 21 मैच के रन आ गए, माइनस कर दिया तो एक मैच जो खेला था उसके रन आ गए, वो आ गया तो पुराना एवरेज आ गया, नया बताना है प्लस टू कर दिया, राइट। अब स्टूडेंट इसी क्वेश्चन को हम एक और कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हैं जिसका नाम होता है एलिगेशन, राइट। हम एलिगेशन वैसे डिटेल में पढ़ेंगे पूरा चैप्टर, लेकिन अभी मैं आपको एक शॉर्ट में बता देता हूँ। देखिए 20 मैच जो इसने खेले थे तब तक जो इसका एवरेज था वो x था। फिर इसने 21 मैच, जस्ट एक मैच और खेला यहाँ पे, इसके अंदर उसने रन बनाए 84, और अब इसका जो एवरेज है फाइनल वाला वो 2 बढ़ गया है पहले से। तो पहले इतना एवरेज था 20 मैच तक, फिर एक मैच और खेला 84 रन बनाए और अब एवरेज x प्लस टू हो गया है। जब आपको एक का एवरेज पता हो, दूसरे का भी पता हो और दोनों का मिला के भी पता हो, ये तो मिला के है ना फाइनल वाला, तो फिर आप <coughs> एलिगेशन से रेशो निकाल सकते हो। यहाँ का जो डिफरेंस है और जो यहाँ का डिफरेंस होगा उसका रेशो क्या होगा, ये जो एवरेज था वो क्या था, runs per matches, runs per innings. तो मतलब ये जो रेशो आएगा वो जो पर वाली चीज है, एवरेज किस चीज का था, ये दे रखा तो एवरेज किसका था, वो एवरेज था पर इनिंग्स। तो एलिगेशन में ये जो चीज होती है नीचे वाली पर वाली, इसी का रेशो निकलता है। मान लो ये प्राइस होते कि इसका रेट है दस रुपये प्रति किलो, उसका रेट है पंद्रह रुपये प्रति किलो और इसका रेट है बारह रुपये प्रति किलो। अगर आप इस पे एलिगेशन लगाएंगे, एलिगेशन में हम डायगनली डिफरेंस लेते हैं, जैसे यहाँ का डिफरेंस थ्री आ गया और यहाँ का डिफरेंस टू आ गया, तो ये दो थ्री रेशो टू किसका रेशो आया, ये जो पर वाली चीज़ है ना, ये इसका रेशो आया, मतलब क्वांटिटी का रेशो आया। यानी कि आप दो चीज़ें इस रेट की मिला रहे थे तो उनकी क्वांटिटी आपने क्या रखी थी, ये उस चीज़ का रेशो आया है, right. I hope it is clear. तो अब हम इसका डायगोनल डिफरेंस लेते हैं। देखो ये वाला डिफरेंस टू आया और ये वाला डिफरेंस में देखो इस इन दोनों में बड़ा कौन है अगर हम देखें तो ये वाला, और ये जो चीज होती है ना ये इन दोनों के बीच में होती है। अगर पहले वाला छोटा है तो दूसरा बड़ा है, दूसरा बड़ा है तो आप डिफरेंस लेंगे, ये 84 में से हम x प्लस टू माइनस करें, और इन दोनों का जो रेशो है वो आपको पता है कि यहाँ 20 मैच खेले थे या एक मैच खेले थे। ये किस चीज़ का रेशो आएगा? ये आएगा इनिंग्स का रेशो, क्योंकि एवरेज क्या होता है? रन्स पर इनिंग। अगर ये बॉलर हो जाए तो एवरेज क्या होता है? रन्स पर विकेट्स, तब ये रेशो किसका हो जाता? विकेट्स। अगर ये प्राइस दिया होता तो ये क्या होता? रुपीस पर केजी, तो ये क्वांटिटी का रेशो होता। कुछ भी ऐसा एग्जाम्पल हो सकता है, एलिगेशन हजारों केस में लग सकता है। ओके, तो स्टूडेंट्स ये जो गैप है कितना आया, अगर हम देखें 84 में से ये माइनस करिए, 2 माइनस करिए पहले, 82 माइनस एक्स अपॉन 2, ये रेशो क्या है? इनिंग्स का रेशो है। 20 यहाँ खेले, एक यहाँ खेले, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, 82 minus x is equal to 40, यहाँ से माइनस को इधर ले गए, 40 को इधर ले गए, आपको बड़े आराम से x का वैल्यू मिल गया। X पुराना एवरेज है, आपको नया बताना है, वो 2 बढ़ गया था तो नया एवरेज वुड बी 44। समझ में आ गया क्या कॉन्सेप्ट है? आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। सो ये क्वेश्चन इस बुक का नहीं है, बट क्योंकि बैट्समैन और बॉलर की बात चल रही है तो I thought कि हम एक दो क्वेश्चन इस पे ज़्यादा प्रैक्टिस कर लें। So average score of a batsman for a certain number of inning was 42। तो कुछ 42 एवरेज था एक्स नंबर ऑफ इनिंग्स का, तो टोटल रन्स कितने बनाए? 42 इंटू एक्स, मान लेते हैं एवरेज था एक्स, राइट। अब इसके बाद इसने अगली पांच इनिंग और खेली और पांच इनिंग में उसने इतने रन बनाए, तो इसको ऐड करिए कितने बनाए? 20 and 10, 30 and 70 and 50, 70 and 70 and 60, ये हो जाएगा 130 रन ऑन बनाए। ये हो गए टोटल रन्स। और अब इसने कितने मैचेस खेल लिए हैं? पहले तो एक्स थे इनिंग्स, और अब इसने पांच और खेल ली हैं, फाइव इनिंग और, ये इसका अब नया एवरेज आ गया। नया एवरेज कैसे निकलेगा? टोटल रन्स, तो एक तो पहले के टोटल रन, फिर फाइव इनिंग के टोटल रन, और divided by total innings, total matches कितने खेले? एक्स तो पहले खेले थे, फाइव अब खेले हैं, राइट। और इनका जो रेशो आया है, इनका जो रेशो आया है that is, मतलब जो नया वाला है वो क्या हो गया, इसने बोला था कि average came down by five, अभी एवरेज फाइव से डाउन हो जाता है, मतलब पहले एक्स था ना, तो अब फाइव से डाउन हो जाता है। इसे सॉल्व कर लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई करके आपको एक्स मिल जाएगा। तो लेफ्ट में क्या है, 42x plus 130, right में क्या है, आप इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, राइट। uh, मैंने मैंने लगता है यहाँ एक्स गलत ले लिया। हमारा एवरेज पहले जो था ना वो 42 रन्स था, तो 42 माइनस फाइव आएगा, मतलब ये 37 हो जाएगा। ये एक्स नहीं है, ये दे रखा है कि पुराना जो रन रेट एवरेज था वो 42 था, तो 37 से इंटू करिए क्रॉस करके 37 इंटू एक्स, और 37 को 5 से भी करेंगे तो वो 185 हो जाएगा। अब 37 में से ये 42x माइनस करिए, ये एक्स एक्स वाला तो 5x आ गया, और ये माइनस करिए 55 आ गया। अल्टीमेटली 5 से डिवाइड करके यहाँ पे x का वैल्यू कितना आ रहा है, 11। अब ये x 11 आया है, आपसे क्या पूछा है, आपसे क्या पूछा है यहाँ पे, क्या पूछा है, how many innings did he play in all, कितनी इनिंग्स उसने टोटल खेली होंगी। तो 11 तो पहले खेली थी और 5 और खेली, तो आपका फाइनल आंसर हो गया 16। 11 प्लस 5, 11 पहले खेली थी, 5 और खेली है, तो फाइनल आंसर आ गया है 16। आई होप ये समझ में आया होगा। एक और क्वेश्चन है, 8 लोग हैं एक टीम के अंदर और ये एक मैच खेल रहे हैं, जो बेस्ट मार्क्समैन है उसने 85 पॉइंट उसको मिले हैं बेस्ट वाले को। अगर उसे 92 पॉइंट्स मिलते, मतलब 7 एक्स्ट्रा मिलते, तो फिर हमारी टीम का जो एवरेज है वो 84 हो जाता। तो नंबर ऑफ पॉइंट टीम का पहले क्या था टोटल। बहुत आसान सवाल। आपका अभी एवरेज 84 हो जाता है, कितने लोगों का, 8 लोगों का, तो अब का टोटल निकाल लो, राइट। एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर एंड थ्री सिक्स सेवेंटी टू है। और ये नया टोटल जो है ये कितना बड़ा है, एक ही बंदे के तो रन्स बढ़े थे, 85 वो पहले लाता था, 92 अब ला रहा है, तो 7 ही तो बढ़ा है, मतलब इस टोटल में 7 ही तो बढ़ा है। तो अगर आप इसमें से 7 माइनस करोगे तो आपको ये आंसर मिल जाएगा कि उनका टोटल पहले कितना था। वेरी सिंपल क्वेश्चन, माइनस कर दो, 6 6 5 आपका आंसर आ जाएगा। अब स्टूडेंट क्वेश्चन करते हैं बॉलर वाला, एक दो क्वेश्चन बॉलर वाले प्रैक्टिस करते हैं। तो एक क्रिकेटर है जिसकी बॉलिंग एवरेज है 12.5 रन्स पर विकेट। मैंने आपको अभी समझाया था ना कि बॉलर का जो एवरेज है वो कैसे निकाला जा, जाता है, runs per wicket. And it takes, he takes 5 wickets now for more 26 runs. मतलब उसने फिर एक और मैच खेल लिया, या उसके बाद उसने जहां पे 5 विकेट्स जो है वो लिए थे for 26 run, and thereby decreases his average by 0.4।
पहले इसका एवरेज था 12.4, फिर इसने पांच विकेट और लिए 26 रन देके, अब एवरेज इसका डाउन हो गया, कितना? 0.4 से। आपको क्या बताना है, number of wickets taken by him till the last match was, right. कैसे करेंगे? तो 12.4 इसका पहले था एवरेज, मान लेते हैं विकेट्स जो इसने पहले ली थी वो x ली थी, अब ये एवरेज है और ये विकेट्स है, इसे मल्टीप्लाई करोगे तो टोटल रन्स मिल जाएगा कि नहीं, x into twelve point four. फिर इसने क्या किया, ये तो इसके टोटल रन आ गए, फिर इसने क्या किया, आगे कुछ विकेट्स और ली और उसमें 26 रन और दिए, तो ये हो गए अब टोटल रन। और अब टोटल विकेट कितनी हो गई है, पहले तो x थी, अब इसने फाइव और विकेट लिए ना, शायद फाइव विकेट ली थी, और अब जो नया एवरेज है वो पहले वाले से 0.4 डाउन हो जाता है। ध्यान से पढ़िए, पहले वाले से कितना डाउन हो जाता है, 0.4। तो अगर आप इसमें से 0.4 माइनस करेंगे तो वो आ जाएगा 12। यहां से आपको x का वैल्यू मिल जाएगा, राइट। तो ये वैल्यू कितना आएगा, 12.4x plus twenty six is equal to 12 को आप इससे इंटू कर दीजिए तो ये हो जाएगा 12x प्लस 60। ये माइनस करिए, 0.4x is equal to sixty minus this 34, तो यहां से आपके पास x का वैल्यू आ जाएगा 34 बाय पॉइंट फोर, पॉइंट फोर। तो ये वैल्यू आपके पास आ जाएगी two by five. Seventeen into five जो है वो कितना आ जाएगा, eighty five. I hope it is clear. अब ये 85 क्या है, पहले कितनी विकेट्स ली थी, इसने पूछा है टिल द लास्ट मैच कितनी विकेट होगा, तो अभी इसने 5 और ली थी ना, तो 85 में प्लस 5 ऐड करेंगे तो 90 आएगा। टिल द लास्ट मैच पूछा है तो 90 आएगा, वरना ये 85 आ सकता था। तो ये ऑप्शन में दिया नहीं हुआ, बट ये सही आंसर है। टिल द लास्ट मैच का मतलब है कि आखिरी मैच तक, तो आपको 90 लेना है क्योंकि 85 तो पहले ही आया था, फिर 5 विकेट्स और भी तो ली थी ना, तो टोटल विकेट्स कितनी हो गई, 90 should be the correct answer, जबकि पीछे बुक में 85 दिया हुआ है। तो स्टूडेंट्स आगे देखते हैं अगला question. The batting average of 40 innings is 50 runs. ये बैटिंग वाला क्वेश्चन है, तो टोटल रन कितने हो गए अगर आप देखेंगे 2000, राइट, 2000।
नाउ हाईएस्ट और लोएस्ट के बीच में जो स्कोरर है उनके डिफरेंस है 172, एक ये हमें दिया हुआ है। अब ये कह रहा है कि अगर ये दोनों इनिंग्स जो है वो हम निकाल दें हाईएस्ट और लोएस्ट वाली, तो फिर बाकी लोगों का एवरेज 38 इनिंग का 48 आ जाता है। तो अगर हम इसमें से दो कम कर दें तो 38 का जो एवरेज है वो 48 आ जाता है। तो क्या मैं कह दूं कि यहाँ से हमें 38 का टोटल मिल जाएगा और ये है 40 का टोटल। अगर 40 के टोटल में से ये माइनस कर दोगे तो बाकी दो का टोटल नहीं आ जाएगा, और बाकी दोनों कौन है, हाईएस्ट और लोएस्ट जो आपने एक्सक्लूड किए थे। तो 40 का एवरेज इतना है, अगर वो दो छोड़ दो तो 38 का एवरेज इतना है। जब इनके टोटल को माइनस कर दोगे तो उन उन दोनों का टोटल आ जाएगा ना, और उनमें डिफरेंस कितना है ये तो आपको पता ही है, टोटल भी आ जाएगा, दो इक्वेशन से सॉल्व हो जाएगा। तो ये मल्टीप्लाई करिए, 38 इंटू फोर्टी एट, eight eight ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्स कैंसिल, एट थ्री ज़ा अगर मल्टीप्लाई करें तो 24 एंड 6 आपके पास हो गया, या फिर ऐसा करते हैं एट एट ज़ा सिक्सटी फोर आ गया सिक्स, फिर ट्वेंटी फोर ये आ गया, एट फोर ज़ा थर्टी टू और ये हो गया हमारे पास फिफ्टी सिक्स में सिक्स कैरी करेंगे तो सिक्सटी टू, सिक्स आ गया, और थ्री फोर ज़ा twelve, twelve and six, one eight two four बन गया है। ये वन एट टू फोर बन गया है, इसे माइनस कर दीजिए तो वन सेवेंटी सिक्स आ गया शायद। अब ये मेरे पास क्या आया, उनका सम, एच प्लस एल का सम आया। मुझे ना हाईएस्ट वाला बताना है, हाईएस्ट वाला कैसे निकलेगा, एल को कैंसिल कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, ऐड करेंगे तो टू एच आ गया, इधर भी ऐड कर दीजिए one seventy six plus one seventy two, और एच निकालने के लिए इसका क्या करना पड़ेगा, आधा करना पड़ेगा, टू उधर जाके डिवाइड होगा। अब या तो आप इनको जोड़ें और फिर आधा करें, बट एक स्मार्ट अप्रोच लगा सकते हैं। बेसिकली एच कहाँ से मिलेगा, जब आप इनको जोड़ेंगे और फिर आधा करेंगे, राइट, तभी मिलेगा, क्योंकि जोड़ने से टू एच मिल जाता है। तो आधा करने का मतलब क्या है, एवरेज लेना ही तो है ना, और इन दोनों के बीच में क्या है, वही तो एवरेज है। तो इन दोनों के बीच में क्या है, 174। ये नंबर तो बहुत पास ही है, इनमें देख सकते हो ना, बहत्तर और छिहत्तर के बीच में क्या होता है, चौहत्तर, सेवेंटी फोर, तो वो मेरा आंसर आ गया। तो हाईएस्ट वाला आंसर आ गया 174। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो स्टूडेंट्स जो अगला क्वेश्चन है ये आपके लिए है, प्रैक्टिस के लिए। इसका जो आंसर है आप मुझे बताइए कि क्या होना चाहिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। लेट्स सी आप में से कौन-कौन स्टूडेंट इसको कर पाता है, और ये सीरीज आपको कैसी लग रही है वो भी बताइएगा। अगर आपको अच्छी लगेगी तो हम और ऐसी वीडियोस लाते रहेंगे। तो एक क्वेश्चन था आपके लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, in first ten overs of a cricket game the run rate was 3.2। तो 10 के अंदर अगर रन रेट इतना है तो उसका टोटल निकाल लेते हैं कि उसने 32 रन बनाए होंगे, right. What should be the run rate in the remaining 40 hours hours to target this much run? अगर 280 रन 282 रन बनाने और 32 पहले बन गए हैं तो बाकी कितने बनाने पड़ेंगे हमें 250 रन्स, और ये हमें बनाने हैं इन द नेक्स्ट 40 ओवर। तो यही तो हमारा एवरेज होना चाहिए, 250 रन चाहिए 40 आवर्स में। तो डिवाइड करते ही मुझे एवरेज मिल जाएगा कि सवा छः, सिक्स पॉइंट टू फाइव के एवरेज से चल रहा हूँ। पहले 10 में इतना एवरेज था, 32 रन बन गए, टारगेट है 282 का, तो रह गए 250। अब ये बनाने हैं अगले 40 ओवर, तो 240 बाय 40 से मेरा एवरेज आ जाएगा of the remaining part, right students. तो ये सीरीज कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, और जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा वो भी आपको बताना है। Students, mock test series launch हो चुकी है स्टडी आईक्यू प्लेटफॉर्म की तरफ से। आपको 15 अप्रैल से यहाँ पे मॉक टेस्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। जस्ट अ मिनिमम प्राइस 500 से भी कम प्राइस में आपको ये टेस्ट सीरीज मिल रही है। तो आप study IQ app, study IQ website पे जाके वो टेस्ट सीरीज सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं, और इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है। CHSL की भी टेस्ट सीरीज है, MTS की भी है, इसके अलावा आपको CGL के भी मिल जाएगी। RRB क्लर्क और RRB PO जो बैंक के एग्जाम होते हैं IBPS, इसकी भी टेस्ट सीरीज लॉन्च हो गई है। एंड स्टूडेंट्स, अगर मैं हमारे बेस्ट ऑनलाइन कोर्सेज की बात करूं, बैंक और SSC, ये भी कोर्स उपलब्ध हैं। और अगर आप ऐसे कोर्सेज की कॉस्ट देखेंगे तो मात्र दस रुपये प्रतिदिन की कॉस्ट में आपको हमारे कोर्सेज मिलेंगे। तो इतनी कम कॉस्ट में आपको मिल रहे हैं। तो आप स्टडी आईक्यू आपको प्लेटफॉर्म बहुत बढ़िया कंटेंट के साथ एक जोरदार तैयारी करवाता है और अफोर्डेबल तैयारी करवाता है। एंड स्टूडेंट, हमारा एक बहुत बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है ऑल इंडिया लेवल पे। अगर आप बैंक और SSC के किसी भी कोर्स में ज्वाइन करना चाहते हो, आ, मतलब बैंक और SSC की आप तैयारी कर रहे हो, तो ये टेस्ट आपको ज़रूर देना चाहिए। एक तो आपको इसकी प्रैक्टिस का पता चलेगा कि आपकी तैयारी किस लेवल पे है, साथ साथ आपको यहाँ पे बहुत ही बढ़िया एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स मिलेंगे जो यहाँ पे टॉपर स्टूडेंट होंगे उनके लिए, राइट। तो ये फोर्टीन अप्रैल को टेस्ट हो जाएगा लाइव, इसे ज़रूर दीजिएगा। सुबह नौ बजे से आप इसे कभी भी दे सकते हैं। एंड स्टूडेंट, CHSL का नोटिफिकेशन SSC का अभी आया है, तो इसके लिए हमारा एक स्पेशल कोर्स लॉन्च हो गया है सक्सेस बैच, जिसकी क्लासेस फिफ्टीन अप्रैल से स्टार्ट हो रही हैं और सारे ही एक्सपर्ट फैकल्टी आपको यहाँ पे गाइड करेंगे। आप इसको भी देख सकते हैं। अगर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो आपको यूज़ करना है coupon code K S live study I Q के किसी भी कोर्स के लिए।
आपको बैंक और SSC का कॉम्बो कोर्स भी मिल जाएगा, बैंक का भी कोर्स अवेलेबल है, SSC का भी कोर्स अवेलेबल है। इसके अलावा क्वांट रीजनिंग का भी अगर आपने लेना है अलग अलग तो वो भी आपको मिल जाएगा। एंड RBI का भी बैच हमारे पास अवेलेबल है, तो आप इसे भी देख सकते हैं। RBI ग्रेड बी का अगर आपको बैच लेना है तो ये सारी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, कुछ कुछ होने वाली हैं, तो जल्दी से आप ज्वाइन कर सकते हैं। कूपन कोड यूज़ करिए के एस लाइफ। एंड आप मुझसे जुड़ना चाहें तो टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, maths by Karan Sardana. So thank you so much for joining this series. I hope आपको ये सीरीज अच्छी लग रही होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करिए, कमेंट करिए, दूसरों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई भी वीडियो आपका मिस नहीं होगा अगर आप बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे। Thank you so much.
Study IQ bank and SSC शुरुआत से सफलता तक।